गुड मॉर्निंग। आप लोग कई दिन से वीडियो का इंतज़ार करते करते परेशान हो गए होंगे, तो आज एक बहुत ही प्रतिभाशाली व्यक्तित्व के साथ हाजिर हैं, भारत की उप प्रधानमंत्रियों की लिस्ट के साथ। आप जानोगे तो आपको पता चलेगा कि किसी के भरोसे ज़िंदगी नहीं जिया जाता। आपका कोई कितना भी खास हो, आपका भाई हो, आपकी बहन हो, कोई कितना भी खास हो, ध्यान रखना जो आप हो उतना खास कोई नहीं हो पाएगा कि आप जैसा बन जाए। मतलब ये है कि हम दूसरे के भरोसे बैठे रहें, चलो वो हो गया तो मेरा काम हो गया, वो कहीं पर सेलेक्ट हो गया तो मेरा भी कुछ काम हो जाएगा, तो उस समय हो जाएगा, उस एक दो साल में हो जाएगा। लेकिन जिसका हुआ है आने वाली ज़िंदगी में, जब वो अपने ज़िंदगी में परेशान हो जाएगा या फिर अपनी ज़िंदगी में वो खो जाएगा तो आपको भूल जाएगा। इसलिए ध्यान रखना, आज से ही ये बात अपने दिमाग बैठा लो कि दूसरे के भरोसे ज़िंदगी नहीं जीनी है। आपको जो भी करना है, जो भी बनना है, खुद बनना है। मेहनत करो, इतनी मेहनत करो, इतनी मेहनत करो कि बन जाओ। कभी भी ये मत सोचो कि चलो मैं नहीं वो हो गया तो मेरा भी काम हो जाएगा। ऐसा सोचोगे ना तो वो एक प्रकार से कायरता होगी आपकी, और एक प्रकार से आपका रास्ता वहीं से रुक जाएगा। फिर आप आगे बढ़ने के चांसेस जो आपको मिलने वाले वो भी ख़त्म हो जाएंगे। इसलिए ये दिमाग में ये बात आने ही मत दिया करो कि नहीं मेरे किसी खास दोस्त का या फिर मेरे मेरे भाई का कहीं हो गया तो बस मुझे अब कुछ नहीं करना है। नहीं, करना तो आपको ही है। वो आपके भाई का, आपका दोस्त का हुआ है तो वो एक दो साल आपके साथ रहेगा, थोड़ा अच्छा लगेगा, बस उसके बाद सब खत्म हो जाएगा। जो करना है वो आपको अपने लिए जो भी करना है आपको ही करना है। बात समझ में आया? ये हमारे उप प्रधानमंत्री, मतलब हमारे ये जो यहाँ पर ढेर सारे उप प्रधानमंत्री पढ़ने चल रहे हैं, हालांकि मैं आपको याद करवा दूंगा, लेकिन ये लोग सिखा देंगे। चलिए शुरू करते हैं। आप पटेल जी को देख रहे हो ना, शुरुआत यहीं से करेंगे। दरअसल बात ये है कि पहली पहली कुर्सी इनको ही मिली थी उप प्रधानमंत्री की, तो शुरुआत इन्हीं से कर लेते हैं। थोड़ा सा प्रधानमंत्री को भी रिवीजन कर लेंगे। सुनिए, 1946 में जब नेहरू जी ने अंतरिम मंत्रिमंडल बनाया, 1946 की बात कर रहा हूँ, नेहरू जी ने अंतरिम मंत्रिमंडल बनाया, उस समय चुनाव नहीं हुए थे, क्योंकि चुनाव उन्नीस सौ बावन में पहली बार होता है। उस समय अंग्रेज थे, क्योंकि देश आज़ाद नहीं हुआ था, क्योंकि देश उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद होता है। हम 1946 की बात कर रहे हैं। बात समझ में आया? देश आज़ाद नहीं हुआ है। 1946 जब नेहरू जी ने अपना अंतरिम मंत्रिमंडल बनाया ना, तो उस समय प्रधानमंत्री बना लिया, खुद तो प्रधानमंत्री बन गए नेहरू जी, और उस समय एक उप प्रधानमंत्री बना लिया, वो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। इतना बात याद हो रही है आपको? मतलब कि भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल। भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? वो भी पटेल जी ही थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल। इतना याद रहेगा। अब उप प्रधानमंत्री का पद तो मतलब उप प्रधानमंत्री तो उन्होंने बना लिया, लेकिन ध्यान रखना जो संविधान लिखा गया हमारा, संविधान में कहीं पर भी कहीं पर भी उप प्रधानमंत्री के पद का वर्णन किया ही नहीं गया है। मतलब कि इस पद का संविधान में कोई भी उल्लेख नहीं है, इतना हमेशा याद रखना। किसी भी अनुच्छेद में उप प्रधानमंत्री के पद की बात की ही नहीं गई है, ठीक है। चलिए फिर हम देख लेते हैं कि जो ज़बरदस्ती के उप प्रधानमंत्री बना लिए गए हैं, कि जिनका संविधान में भी कोई वर्णन नहीं किया गया, फिर भी हम बना लिए हैं। देख लेते हैं कौन कौन उप प्रधानमंत्री बने हैं। देखिए यहाँ पर लिखा है सन 1945 में प्रथम लोकसभा के दौरान 1945 के प्रथम लोकसभा की बात हुई थी, लेकिन जो मंत्रिमंडल गठित हुआ उनका अंतरिम कैबिनेट आया 1946 में आया था, ठीक है। तो प्रथम आपको छियालीस ही याद रखना है। प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू द्वारा इस पद का सृजन किया गया। किस पद का? यही उप प्रधानमंत्री के पद का सृजन किया गया। और इस प्रकार सरदार वल्लभ भाई पटेल भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री बनाए गए, जो कि सैंतालीस में उनको बनाया था, सैंतालीस से पचास तक इस पद पर थे, सैंतालीस से पचास तक। नेहरू जी ने जब इसका पद का सृजन किया तो पटेल जी थे, उसके बाद पटेल जी की मृत्यु भी हो जाती है, तब से उसके बाद पद खाली रहता है। नेहरू जी प्रधानमंत्री उन्नीस सौ बावन में चुनाव होता है, नेहरू जी प्रधानमंत्री बन के आते हैं, बावन से चौंसठ तक वो प्रधानमंत्री रहते हैं, लेकिन इस दौरान वो किसी को उप प्रधानमंत्री नहीं बनाते। लेकिन ध्यान रखना कि इस दौरान बहुत दिग्गज दिग्गज नेता उनके मंत्रिमंडल में शामिल थे, जैसे कि मोरारजी देसाई, लाल बहादुर शास्त्री, ऐसे बहुत बड़े बड़े नेता थे। चौंसठ में अचानक से नेहरू जी की जब मौत होती है, कहानी समझ के जोड़ लीजिएगा तो आपको प्रधानमंत्री और प्रधानमंत्री दोनों याद हो जाएंगे। जब नेहरू जी की अचानक मौत होती है तो उसमें मोरारजी देसाई काफ़ी खुश थे अंदर अंदर कि चलो अगला पार्टी का सबसे वरिष्ठ नेता मैं हूँ तो मुझे प्रधानमंत्री बनाया जाएगा। लेकिन हुआ क्या कि मोरारजी देसाई को प्रधानमंत्री नहीं बनाया गया, उनकी जगह प्रधानमंत्री बन गए लाल बहादुर शास्त्री। जब लाल बहादुर शास्त्री प्रधानमंत्री बन गए तो नेहरू जी को ये बात बहुत बुरी लगी, सॉरी मोरारजी देसाई को ये बात बहुत बुरी लगी कि वरिष्ठ नेता मैं हूँ और उन प्रधानमंत्री बन रहे हैं लाल बहादुर शास्त्री। तो ये थोड़ा सा मनमुटाव था, फिर भी वो पार्टी में थे कि ठीक है कोई बात नहीं, अगर मान लो इस इस बार नहीं बने तो हो सकता है अगली बार फिर कोई मरेगा <laughs> फिर कोई मरेगा तो मेरा नंबर लग जाएगा, वो, वो अपना टाइम आएगा ना। सुने होंगे आप लोग बोलते रहते हैं अपना टाइम आएगा, तो मोरारजी देसाई भी इसी चक्कर में थे, ठीक है आज नहीं तो कल अपना टाइम आएगा, आएगा तो प्रधानमंत्री बनेंगे हम। तो लाल बहादुर शास्त्री प्रधानमंत्री बन गए चौंसठ के आसपास, उन्नीस सौ चौंसठ के आसपास। और उन्नीस सौ छाछठ में लाल बहादुर शास्त्री की हार्ट अटैक से मौत हो जाती है। लो उनका टाइम तो आ गया मोरारजी देसाई का। अब मोरारजी देसाई एकदम खुश से खुश थे, चलो ठीक है अब तो वरिष्ठ नेता मैं ही बचा हूँ और मुझे ही ये लोग बनाएंगे, क्या बनाएंगे, प्रधानमंत्री बनाएंगे, क्योंकि वरिष्ठ नेता मैं ही बचा हूँ। अब मोरारजी देसाई इसी चक्कर में थे कि उन्हें प्रधानमंत्री बनाया जाएगा, लेकिन इसी दौरान एकदम बड़े जोर शोर से कह सकते हो, बहुत ग्रैंड एंट्री लेती हैं महारानी। महारानी बोले तो ये देखो इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी की एंट्री होती है, बड़ी ज़बरदस्त एंट्री होती है, एकदम नवयुवक महिला। और मोरारजी देसाई एक वरिष्ठ नेता, थोड़ा सा बूढ़े भी हो चुक हो चुके थे, तो लग रहा था उनको तो उनको ही प्रधानमंत्री बनाया जाएगा, लेकिन महारानी आई, मतलब इंदिरा गांधी आई और प्रधानमंत्री वो बन गई। अब इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बन गई तो मोरारजी देसाई को ये बात बुरी लगी कि वरिष्ठ नेता मैं हूँ, इतने दिन से पार्टी के लिए मैं काम कर रहा हूँ और ये कल की लड़की आके कल की लड़की आकर प्रधानमंत्री बन गई और मुझे कोई पूछा भी नहीं। आप ही सोचो, आप कोई सपना देख रहे हो और कोई और आके आपकी गद्दी हथिया ले। बात समझ रहे हो? नहीं समझे आप। मतलब ये है कि महीने भर से हल्दी चंदन लगा के और कार्ड बांट कर बाराती इकट्ठा करके आप जब बारात लेकर पहुँचे तो पता चला दुल्हन किसी और के साथ चली गई, मतलब शादी कोई और के करके लेके चला गया। मतलब कि आपकी गद्दी जिसके लिए आप इतने दिन से इंतजार कर रहे हो कोई और ले गया। यही हुआ मोरारजी देसाई के साथ। मोरारजी देसाई खून के घूंट पीकर रह गए, बहुत परेशान हुए, बहुत क्रोधित हुए, लेकिन महारानी ले गई गद्दी तो उनको तो मौका मिला नहीं। तो बोले मैं क्या बनूंगा, मुझे तो कुछ बनाओ। तो महारानी ने उन पर कृपा किया, मतलब इंदिरा गांधी ने उन पर ये कृपा किया, ठीक है चलो मैं तुमको उप प्रधानमंत्री बना देती हूँ। तो ये देखो इंदिरा गांधी ने मोरारजी देसाई को क्या बना दिया, उप प्रधानमंत्री। लेकिन अब गुस्से वाले आदमी थे, थोड़े दिन बर्दाश्त किए, उप प्रधानमंत्री के पद पर थे, लेकिन उनसे रहा नहीं गया। सड़सठ से उनहत्तर तक दो ही साल रहे होंगे, विद्रोह कर दिया, मुझे नहीं रहना, मुझे आपके पार्टी में रहना ही नहीं, मुझे प्रधानमंत्री बनना था, प्रधानमंत्री खुद बन गई, मुझे उप प्रधानमंत्री बना रही हूँ, मुझे रहना ही नहीं। झगड़ा शुरू हो गया, कांग्रेस का विभाजन हो गया, कांग्रेस टूट गई। पहले कांग्रेस का जो चुनाव चिन्ह था गाय बछड़ा था। उन्नीस सौ उनहत्तर में जब कांग्रेस का विभाजन होगा ना, तब मिला पंजा। अभी तो जानते हो कांग्रेस का चुनाव चिन्ह पंजा है, तो ये उन्नीस सौ उनहत्तर के बाद मिला, ठीक है। मोरारजी देसाई की वजह से झगड़ा हुआ था और कांग्रेस टूट गई, मोरारजी देसाई भी छोड़ दिए पार्टी और वो प्रधान उप प्रधानमंत्री के पद से हट गए। पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। दूसरे उप प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई, याद रहेगा। दो प्रधानमंत्री आपको याद हो गए, दो तीन चार और हैं, अगर थोड़ा सा ध्यान रखेंगे सब याद हो जाएगा। देखो इस पद के लिए तीसरी बार और चौथी बार सृजन कैसे हुआ? देखिए उन्नीस सौ छियासठ में महारानी मतलब इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनती है, मोरारजी देसाई को उप प्रधानमंत्री बनाती है, लेकिन जस्ट दो साल बाद उप प्रधानमंत्री के पद से उन्होंने इस्तीफा दिया, विद्रोह कर दिया मोरारजी देसाई ने, कांग्रेस टूट गया और उन्नीस सौ उनहत्तर में फिर से नई कांग्रेस बनती है और इंदिरा गांधी फिर से सरकार बनाती है, ठीक है। इंदिरा गांधी जब फिर से सरकार बनती है तो बनाती है तो उन्नीस सौ सतहत्तर तक, ध्यान रखना उन्नीस सौ सतहत्तर तक उनकी सरकार थी। उन्नीस सौ सतहत्तर के लास्ट तक इंदिरा गांधी की सरकार जाती है और सतहत्तर अठहत्तर के आसपास चौधरी मोरारजी देसाई एक नई पार्टी गठित करके आते हैं, जनता पार्टी। ध्यान रखना वही मोरारजी देसाई हैं जो प्रधानमंत्री थे और छोड़ दिए पार्टी, कांग्रेस छोड़ दी और एक नई पार्टी का गठन किया, पार्टी का नाम था जनता पार्टी। जनता पार्टी जीत कर बाहर आती है उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर के आसपास, लेकिन वो पूरी तरह से बहुमत में नहीं थी, गठबंधन सरकार थी। मतलब कि जनता पार्टी जो थी वो उसमें दो लोग मुख्य थे, एक थे मोरारजी देसाई और एक थे चौधरी चरण सिंह। ध्यान रखना, याद रखना इन सब चीज़ों को।
सतहत्तर अठहत्तर में, अठहत्तर में मोरारजी देसाई पहली बार गैंग गैर कांग्रेसी, इसके पहले मतलब अठहत्तर के जस्ट पहले जितनी सरकारें थी सब कांग्रेस की सरकारें थी। अठहत्तर में गैर कांग्रेसी सरकार आई, उसमें प्रधानमंत्री बनते हैं मोरारजी देसाई, और दो लोगों के गठबंधन था, मोरारजी देसाई और चौधरी चरण सिंह। अब क्या बात ये हुई थी मोरारजी देसाई और चौधरी चरण सिंह में कि सरकार बन रही है, कुछ दिन मैं प्रधानमंत्री बन लेता हूँ, कुछ दिन आप प्रधानमंत्री बन लेना। जब तक मैं प्रधानमंत्री रहता हूँ, मोरारजी देसाई ने कहा था कि जब तक मैं प्रधानमंत्री रहता हूँ तब तक आप उप प्रधानमंत्री बन जाओ, फिर आप प्रधानमंत्री बन जाना, उसके बाद किसी और को या फिर मुझे उप प्रधानमंत्री बना लेना। ये बात हुई थी। बात समझ में आया? हुआ क्या, मोरारजी मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री बन जाते हैं। और क्या होता है, उन्नीस सौ सतहत्तर के बाद सत्ता में आने के बाद मोरारजी देसाई सरकार में इस पद के लिए तीसरी बार और चौथी बार पदों का सृजन करते हैं। तो तीसरी बार चौधरी चरण सिंह को उप प्रधानमंत्री बना लेते हैं। दो तो हमने पढ़, पीछे पढ़ लिया था, दो कौन कौन थे, एक थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, एक मोरारजी देसाई इंदिरा गांधी के समय में थे। अब मोरारजी देसाई खुद प्रधानमंत्री बन गए हैं क्योंकि जनता पार्टी उनकी जीत के आई सतहत्तर अठहत्तर के लास्ट में, तो चौधरी चरण सिंह को उप प्रधानमंत्री बना दिए। लेकिन बात यह हुई थी कि हम बाद में आपको प्रधानमंत्री बनाएंगे, लेकिन बाद में मोरारजी मोरारजी देसाई का मन हटने को कर ही नहीं कर रहा था, तो वो पद से हट ही नहीं रहे थे। तो ऐसे में चौधरी चरण सिंह से उनमें से आपस में गति, आपस में गतिरोध हो गया। तो चौधरी चरण सिंह इंदिरा गांधी से बात किए कि मैम, क्योंकि इंदिरा हार चुकी थी, लेकिन जो पार्टी जब चुनाव हुआ था तो इंदिरा को कुछ कुछ सीटें मिली थी, लेकिन इतनी नहीं मिली थी कि सरकार बना पाए। सीटें ज़्यादा मिल गई इनकी मोरारजी देसाई को, चौधरी चरण सिंह को, तो ये लोग मिलकर सरकार बना ली, इंदिरा गांधी सरकार नहीं बना पाई। तो लेकिन जब बाद में मोरारजी देसाई और चौधरी चरण सिंह में मनमुटाव हुआ तो चौधरी चरण सिंह इंदिरा गांधी से जाकर मिले कि मैम, मुझे मोरारजी के साथ नहीं रहना, वो अच्छा आदमी नहीं है, मेरा मन नहीं लगता उसके साथ, मैं आपके साथ गठबंधन करना चाहता हूँ, आपके साथ सरकार बनाना चाहता हूँ। इंदिरा गांधी बोले बेशक आइए आइए, हम तो इंतजार में बैठे हैं। इंदिरा गांधी बहुत मीठा मीठा बोल के बुला ली इनको। चौधरी चरण सिंह जो है अपनी सरकार बना लेते हैं और बाबू जगजीवन राम को उप प्रधानमंत्री बना लेते हैं। लेकिन क्या होता है कि इंदिरा गांधी उनको सपोर्ट करने से मना कर देती हैं। ऐसे में चरण सिंह, ऐसे में चरण सिंह की सरकार गिर जाती है। मतलब 77 से 80 के दो साल के बीच में दो प्रधानमंत्री आकर जा चुके थे, एक मोरारजी देसाई आकर जा चुके थे और एक चौधरी चरण सिंह भी आकर जा चुके थे। इसी दौरान दो प्रधानमंत्री भी आकर जा चुके थे। दोनों के नाम क्या थे, एक तो चौधरी चरण सिंह थे जो कि मोरारजी देसाई के समय उप प्रधानमंत्री बने थे, एक जगजीवन राम थे जो चौधरी चरण सिंह के बाद उप प्रधानमंत्री बने थे। क्या क्लियर कर पा रहे हो प्रधानमंत्री और उप प्रधानमंत्री? ध्यान रखना कौन किसके समय में बना था। ये क्रम अगर ये बैठ गया दिमाग में तो आप प्रधानमंत्री और उप प्रधानमंत्री से कभी भी क्वेश्चन गलत नहीं करोगे। मैं लास्ट में एक फार्मूला आपको बता दूंगा ना, आपको याद हो जाएगा। उप प्रधानमंत्री का क्रम का एक फार्मूला बता दूंगा। एक बात समझ में आता है यहाँ पर, यही जो मैंने शुरू में कहा था, कोई किसी का नहीं होता है, सब अपने स्वार्थ के होते हैं, कितना भी खास हो। मोरारजी देसाई, चौधरी चरण सिंह बहुत खास थे, इतने खास थे कि दोनों ने मिलकर सरकार बना ली। और इतने खास थे कि मोरारजी देसाई ने चौधरी चरण सिंह को उप प्रधानमंत्री भी बनाया और बाद में बताया कि आपको प्रधानमंत्री भी बनाएंगे।
लेकिन सारी खासियत सत्ता हाथ आने पर, पद हाथ आने पर ना सब खत्म हो जाता है। ध्यान रखना, किसी के भरोसे ज़िंदगी नहीं जीनी चाहिए, हमेशा अपने दम पर ज़िंदगी जीनी चाहिए। अब चौधरी मोरारजी देसाई को ही ले लो, किस भरोसे पे थे? कांग्रेस में थे कि नेहरू जी के बाद मैं ही प्रधानमंत्री बनूंगा। नेहरू जी गए, क्या मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री बने? नहीं बने। चौधरी लाल बहादुर शास्त्री बन गए थे, याद होगा आपको, अभी कहानी पीछे बताए। फिर भी इसी भरोसे में थे कि चलो लाल बहादुर शास्त्री मेरे खास हैं, कल को अगर ये चले जाएंगे, अगर इन, ये गए तो इनके बाद मैं तो प्रधानमंत्री पक्का बन जाऊंगा। इसी इसी भरोसे पर थे। क्या हुआ उनके साथ ऐसा? मरे जब लाल बहादुर शास्त्री, मिली पद, मिला पद, आ गई महारानी ना, दिग्गज एंट्री ली थी, जबरदस्त कैटरीना कैफ की तरफ आ गई, मतलब कैटरीना कैफ की तरह आ गई। मिला उनको पद? नहीं मिला। इसी भरोसे बैठे थे। और इंदिरा गांधी ने कहा ठीक है अभी उप प्रधानमंत्री बन जाओ, बाद में प्रधानमंत्री बना दूंगी मैं आपको। इंदिरा गांधी के भरोसे दो साल प्रधानमंत्री उप प्रधानमंत्री बन के बैठे रहे। जान गए कि ये महारानी गद, गद्दी नहीं छोड़ने वाली, तो उन्होंने विद्रोह कर दिया और उनहत्तर में छोड़ के एक नई पार्टी बनाई। नई पार्टी बनाई और वही पार्टी जीत के जनता पार्टी के नाम से जब आई तो मोरारजी देसाई और चौधरी चरण सिंह ने मिलकर नई सरकार बनाई। मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री बने, चौधरी चरण सिंह को उप प्रधानमंत्री बनाया। लेकिन चौधरी चरण सिंह इस लालच में थे चलो कल को मैं प्रधानमंत्री बनूंगा, लेकिन मोरारजी देसाई अभी उनको पद नहीं छोड़ने वाले थे। फिर दोनों में मनमुटाव हुआ तो चौधरी चरण सिंह ने मोरारजी देसाई का साथ छोड़ दिया। देख लो, कोई किसी का नहीं होता है। आप आशा लगाइए, लेकिन अपना सब कुछ देखो, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप आशा किसी का भरोसे ना रहें, भरोसे रहें, लेकिन ये ऐसा भरोसा भी नहीं होना चाहिए अपना सब कुछ छोड़ के बस बस भरोसे भी बैठ जाएं, नहीं वो जो करेगा करेगा, मैं कुछ नहीं करूँगा। आप कुछ नहीं करने के लिए पैदा हुए हो। <laughs> देखो, कुछ नहीं करने के लिए जानवर पैदा हुए हैं, वो कुछ नहीं करते, वो केवल खाना खाते हैं और ज़िंदगी गुजर करते हैं। आप इंसान हो, आप जानवर नहीं हो, ध्यान रखना। आपको कुछ न कुछ करना होगा। जब भी कभी दिमाग में ख्याल आए कि नहीं मुझे, मैं कुछ नहीं करूँगा, मेरा कुछ नहीं करने का मन कर रहा है, तो समझ लो फिर आप अपने आप को जानवर बनाने जा रहे हो। क्या जानवर बनाना चाहते हो? क्या कोई इंसान अपने आप को जानवर बनाना चाहेगा? नहीं बनाना चाहेगा ना। इस जन्म, यह जन्म हुआ है तो कुछ काम करिए, ऐसे ही अपने आप को बदनाम मत करिए, ठीक है। तो यहाँ से कुछ समझ में आया होगा, आगे बढ़ लेते हैं। अभी तक हमने चार उप प्रधानमंत्रियों को पढ़ लिया और थोड़ी सी कहानी भी आपको समझा दी। आगे देखते हैं। सन उन्नीस सौ उन्यासी में जनता पार्टी से अलग होकर चौधरी चरण सिंह ने एक अलग से अपनी पार्टी कांग्रेस के समर्थन में बनाना चाहा। हालांकि कांग्रेस ने उस टाइम, मतलब इंदिरा गांधी ने, महारानी ने उस टाइम कहा कि ठीक है हम आपको समर्थन देंगे, लेकिन बाद में उन्होंने समर्थन वापस ले लिया, ठीक है। तो चौधरी चरण सिंह देखो मोरारजी देसाई से अलग हो चुके हैं, उन्नीस सौ नवासी में जनता पार्टी से अलग हो गए, यही, यही कहानी पीछे मैं समझाया था आपको। और वो कांग्रेस के सहयोग से, जो कि हमने आपको बताया, महारानी से बोले थे कि मुझे आप सहयोग करो, तो महारानी कहा हाँ ठीक है आ जाइए हम आपको सहयोग करेंगे, लेकिन उन्होंने सहयोग बाद में नहीं किया।
लेकिन जब वो उन्होंने कांग्रेस ने एक बार कहा था कि हम आपका समर्थन करेंगे तो उस समय वो अपनी सरकार बना लेते हैं। देखो नियम ये है, अपने देश में नियम क्या है कि आप राष्ट्रपति से मिल लो, राष्ट्रपति से बोलो मुझे आप सरकार बनाने की आज्ञा दे दीजिए, मैं कुछ दिन बाद आपको अपना बहुमत सिद्ध कर दूँगा कर दूंगा। तो ऐसे में राष्ट्रपति आपको आज्ञा दे सकता है, आप प्रधानमंत्री बना सकते हो, तो बना लिए महाराज। ये महारानी ने बाद में समर्थन लेने से इनकार कर दिया। तो तब इस पद के लिए पांचवी बार जब चौधरी चरण सिंह प्रधानमंत्री बनते हैं ना, तो पांचवी बार, अभी तक चार उप प्रधानमंत्री पढ़ चुके हैं, पांचवी बार वाई वी चौहान को वाई वी चौहान को उप प्रधानमंत्री, पांचवें उप प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त कर दिया, जिनका समय उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ उन्यासी से अस्सी तक था। ठीक है, वाई वी चौहान भारत के पांचवें उप प्रधानमंत्री, और प्रधानमंत्री कौन थे? चौधरी चरण सिंह। जस्ट पीछे जाएंगे तो मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री थे और चौधरी चरण सिंह उप प्रधानमंत्री थे, इसके पीछे जो हमने पढ़ा था। ठीक, पांच बार हो गया ना। अब हम पढ़ेंगे छठवीं बार कौन उप प्रधानमंत्री बना। छठवीं बार समझिएगा, उन्नीस सौ नवासी पढ़े होंगे, नवासी नब्बे में वीपी सिंह की सरकार थी, जिन्होंने ओबीसी को सत्ताईस परसेंट आरक्षण दिया था। आपको पूरी कहानी समझाई गई है। तो वीपी सिंह की सरकार ने सन उन्नीस सौ नवासी में वीपी सिंह की सरकार ने, सन उन्नीस सौ नब्बे में चंद्रशेखर की सरकार ने, ये दोनों भारत के प्रधानमंत्री रह चुके हैं, वीपी सिंह नवासी में और नब्बे में चंद्रशेखर ने, दोनों ने चौधरी देवीलाल को उप प्रधानमंत्री बनाया था। मतलब वीपी सिंह ने भी इनको उप प्रधानमंत्री बनाया था, और जब चंद्रशेखर की पार्टी आती है तो उन्होंने भी चौधरी देवीलाल को उप प्रधानमंत्री बनाया था। इसका मतलब कह सकते हैं कि दो बार देवीलाल देवीलाल दो बार उप प्रधानमंत्री बने थे। ठीक है, याद रहेगा। और दो प्रधानमंत्री कार्यकाल में उप प्रधानमंत्री बन चुके थे। ठीक है, और ये किस नंबर पे थे? छठवीं बार इसका सृजन हुआ था उप प्रधानमंत्री का। तो ये कब तक रहे होंगे चौधरी देवीलाल? नब्बे में रहे होंगे, नवासी नब्बे, वीपी सिंह नब्बे इक्यानवे तक के आसपास तक उप प्रधानमंत्री रहे। किसके समय में? चंद्रशेखर के समय में, याद रह जाएगा। अब सुनिएगा लास्ट कहानी, इस पद के लिए सातवें और अंतिम बार उप प्रधानमंत्री कौन बनता है। दरअसल बात यह है कि 1980 में जब बीजेपी की गठ, बीजेपी का, बीजेपी पार्टी की स्थापना, भारतीय जनता पार्टी की स्थापना होती है, उन्नीस सौ अस्सी में स्थापना होती है। स्थापना के समय दो लोग थे, एक का नाम था अटल बिहारी वाजपेयी और एक का नाम था लाल कृष्ण आडवाणी। ठीक है, ये दोनों लोग मिलकर क्या बनाते हैं, एक पार्टी बनाते हैं, उसका नाम था भारतीय जनता पार्टी। बात क्लियर है, वही बीजेपी जो आज शासन कर रही है। अब अटल बिहारी उसमें वरिष्ठ थे, लाल कृष्ण आडवाणी थोड़े से कम वरिष्ठ थे। तो बात ये थी कि ठीक है, हम दोनों दोस्त हैं। देखो यही चीज़ मैं बार बार समझाता हूँ, कोई कितना भी खास हो, किसी के भरोसे ज़िंदगी नहीं जीनी चाहिए। अब लाल कृष्ण आडवाणी और अटल बिहारी बहुत खास थे। ये हुआ चलो पार्टी बनाते हैं, अगर हम जीत कर आएंगे तो हम लोग क्रम से प्रधानमंत्री बन लिया करेंगे। मान बात मान हो गई। अब पार्टी बन गई, पार्टी बहुत दिनों बाद सत्ता में आई। और जब बहुत दिनों बाद सत्ता में आई पार्टी, तो जब बीजेपी की सरकार आती है ना, आप सुने होंगे दो हज़ार नौ, दो हज़ार उन्नीस सौ निन्यानवे से दो हज़ार चार तक अटल बिहारी की सरकार थी, उसके पहले भी तेरह दिन की सरकार थी, आप पढ़े होंगे। तो जब ये उन्नीस सौ निन्यानवे में इनकी, इनकी सरकार आती है तो ये लाल कृष्ण आडवाणी को उप प्रधानमंत्री बनाते हैं, ध्यान रखना।
लाल कृष्ण आडवाणी गृह मंत्री भी थे और उनको उप प्रधानमंत्री का भी पद दिया था। मतलब कि देश के अंतिम उप प्रधानमंत्री कौन बनाए गए थे, उसके बाद आज तक कोई बनाया ही नहीं गया। कहने का मतलब ये है, लाल कृष्ण आडवाणी बनाए गए। कौन बनाया था इनको? अटल बिहारी ने बनाया था। तो लाल कृष्ण आडवाणी इस चक्कर में थे कि चलो ठीक है, उप प्रधानमंत्री बनाए हैं, खुद अटल बिहारी खुद प्रधानमंत्री थे, इनको उप प्रधानमंत्री बनाए, तो इस चक्कर में थे चलो ठीक है, कल को अगर अटल बिहारी नहीं रहेंगे तो प्रधानमंत्री मैं ही बनूंगा, आज उप प्रधानमंत्री तो कल को प्रधानमंत्री बनूंगा। सिंपल सी बात है, एकदम प्रधानमंत्री के जस्ट नीचे उप प्रधानमंत्री होता है, इतना तो जानते हो ना। तो अगर वो प्रधानमंत्री नहीं रहेगा या प्रधानमंत्री की डेथ हो गई या फिर किसी वजह से, किसी, किसी वजह से स्वास्थ्य कारणों से वो प्रधानमंत्री नहीं बन पा रहे हैं, ऐसे में उप प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री बनेगा। ठीक, इसी चक्कर में आडवाणी साहब थे। अब हुआ क्या कि 2004 में आडवाणी 2002 से 2004 के बीच में उप प्रधानमंत्री थे, लेकिन 2004 के बाद कांग्रेस आ जाती है। कांग्रेस 2014 तक रही रहती है ना, इतना जानते हो ना। चौदह में, चौदह के बाद भाजपा के, भाजपा फिर से जीत कर वापस आती है। लेकिन अब सोचो कि चौदह के बाद जब भाजपा फिर से जीत कर वापस आती है तो नियम तो यही था कि हमें लाल कृष्ण आडवाणी को प्रधानमंत्री बनाना चाहिए था, क्योंकि बेचारे बहुत दिन से इसी चक्कर में थे कि अटल बिहारी के बाद मैं ही प्रधानमंत्री बनूंगा। लेकिन इस समय सलमान खान की तरह एंट्री कौन करते हैं? मोदी जी। अब मोदी जी प्रधानमंत्री जब बनते हैं तो पद ले गए, किसका पद ले गए, किसकी थाली ले गए, किसकी गद्दी ले गए? ले गए आडवाणी साहब की। बात वही है, आडवाणी साहब इतने दिन से निमंत्रण हल्दी चंदन लगा के बैठे थे, निमंत्रण पूरा बांट के बैठे थे, बारात लेके गए, दुल्हन कोई और ले गए, मोदी जी उठा ले गए। <laughs> आडवाणी जी वैसे रह गए। तो यही बात तो मैं बार बार आपको समझा रहा हूँ, किसी के बहाने, किसी के भरोसे ज़िंदगी नहीं जी जाती, ज़िंदगी अपने दम पर जी जाती है। ठीक है, मेरी बात तो समझ में आ रही होगी, ध्यान रखना, दूसरे के भरोसे रहोगे ना तो फिर आपकी भी दुल्हन कोई उठा ले जाएगा, देखते रह जाओगे। ठीक, तो दुल्हन कहने का मतलब वो है जो आपको बहुत प्रिय लगे हो, वो चीज़ ना, दुल्हन तो सबको प्रिय होती है शुरू शुरू में। चलो, तो ये बात समझ में आ गई आपको। तो इस तरह से प्रधानमंत्रियों, उप प्रधानमंत्रियों का एक क्रम था। अब मैं थोड़ा सा आपको इनको एक शॉर्ट फॉर्म में दिखा देता हूँ। चलो यहाँ देखो, सरदार वल्लभ भाई पटेल, मोरारजी देसाई सड़सठ से उनहत्तर तक, उसके बाद बाबू जगजीवन राम, आगे देख लो चौधरी चरण सिंह, वाई बी चौहान, यही सब आपको बताए थे ना, चौधरी चरण सिंह, वाई बी चौहान, बाबू जगजीवन राम और चौधरी देवीलाल। एक मिनट यहाँ देखें, चौधरी देवीलाल, उसके बाद फिर से चौधरी देवीलाल, दो बार थे, आपको याद होगा, एक वीपी सिंह और एक चंद्रशेखर, उसके बाद लाल कृष्ण आडवाणी। यही इतना क्रम बताए थे ना। अब इसको याद करने का तरीका सुनिए, कैसे याद करेंगे। एक शॉर्ट फार्मूला है, शॉर्ट फार्मूला मैं आपको बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। सर देसाई चरण जग वाई वी देवी why we Devi Devi Lal. सुनिएगा, मैं जैसे मैं पढ़ रहा हूँ ध्यान सुनिएगा, पढ़ेगा तो याद हो जाएगा। सरदेसाई चरण जग why we Devi Devi Lal, Sardesai Charan जग why we Devi Devi Lal. Sir, sir मतलब सरदार वल्लभ भाई पटेल, देसाई मतलब मोरारजी देसाई, सर देसाई चरण, चरण में चौधरी चरण सिंह, सर देसाई चरण जग, जग मतलब बाबू जगजीवन राम, सर देसाई चरण जग why we, why we मतलब why we Chauhan, why we Devi मतलब चौधरी देवीलाल, why we Devi देवी फिर से देवी क्योंकि चौधरी देवीलाल दो बार थे तो why we देवी देवी, उसके बाद लास्ट में लाल, लाल मतलब लाल कृष्ण आडवाणी, देवी लाल में भी लाल है लेकिन ये वाला लाल नहीं है, लाल वाला लास्ट, <laughs> लास्ट वाला लाल ये वाला लाल है, ठीक है। फिर से पढ़ो, सरदेसाई चरण जग why we Devi Devi Lal, Sardesai चरण जग why we Devi Devi Lal. याद कर लोगे कभी भी पेपर में गलत नहीं होगा। देखो सरदार वल्लभ भाई पटेल, मोरारजी देसाई, चौधरी चरण सिंह, बाबू जगजीवन राम, why we Chauhan, चौ-, चौधरी देवीलाल, चौधरी देवीलाल, लाल कृष्ण आडवाणी, सरदेसाई चरण जग why we Devi Devi Lal. याद रहेगा ना, दस बार पढ़ो मेरी तरह, तरह याद हो जाएगा। सरदेसाई चरण जग why we Devi Devi Lal, Sardesai चरण जग why we Devi Devi Lal, ठीक, याद कर लेना, अब नहीं पढ़ेंगे। चलो मैं आपको थोड़ा सा चित्र दिखा दूं एक दो उप प्रधानमंत्रियों का। देखिए जरा, पटेल जी हैं ये, ये है लाल कृष्ण आडवाणी, बेचारे को मिली नहीं गद्दी। ये इनको तो जानते हो मोरारजी देसाई, कितना मुस्कुरा रहे हैं बेचारे को, इनको भी गद्दी बड़ी आसानी से नहीं मिली थी। इनको देख रहे हो आप, चौधरी चरण सिंह हैं, ये हैं बाबू जगजीवन राम, ठीक है, पहचान रहे होगे आप। चलिए कुछ तो जानकारी हो ही, हो ही होगी। जाते जाते एक क्वेश्चन आपको बताना है इसका कमेंट बॉक्स में कि क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। क्वेश्चन है वेडेल सागर कहाँ पर है? वेडेल सागर कहाँ पर है? आपको ये बताना है वेडेल सागर कहाँ पर है। कमेंट बॉक्स में इसको आपको जवाब देना है। और अगर चैनल पे पहली बार आए हो तो जानते हो क्या करना है <laughs> उसको ज़रूर कर लीजिएगा। और अगर पुराने हो तो शेयर भी ज़रूर किया करें, जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनके पास, जो नए बच्चे पढ़ रहे हैं जिनको जानकारी नहीं है उनके पास शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप पढ़ते रहें, खुश रहें, लेकिन आंसर ज़रूर बताइएगा इसका।